नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं news today. दोस्तों, अध्यापक समाचार में दिन भर की खबरें आपको हम दिखाएंगे। अध्यापक खबरें हैं, राज्य शिक्षा सेवा में नियुक्ति से संबंधित खबर है, अध्यापकों के ट्रांसफर की सूची जारी होने से संबंधित खबर है और अध्यापक आश्रित अनुकंपा नियुक्ति व एनपीएस पेंशन अभी तक नहीं मिली से संबंधित खबर है। तो आप पूरी खबरों को विस्तार से इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक एकदम पूरा कंप्लीट जरूर देखें। और दोस्तों, यहाँ अनुकंपा नियुक्ति की हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी तक उनके आश्रित भटक रहे हैं, उनको ना अनुकंपा नियुक्ति मिली और जो अध्यापकों की पेंशन कट रही है एनपीएस के नाम से, उनका भुगतान भी उन अध्यापकों के परिजनों को नहीं हुआ है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं और लाइक करें और आगे आपको ऐसी ही न्यूज़ मिलती रहे, इसलिए आप news today से जुड़ना ना भूलें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके। तो चलिए एक एक करके पूरी खबरों को विस्तार से जान लेते हैं। Let's go. नए शिक्षा कैडर में नियुक्ति की पूरी प्रक्रिया करने में महज चौबीस घंटे का वक्त रह गया है, लेकिन अभी भी हजारों की संख्या में फाइलें लंबित पड़ी हैं। एक तरफ जहां कई फाइलें अभी तक लंबित हैं, तो दूसरी ओर करीब तीन सैकड़ा से अधिक फाइलें जेडी कार्यालय से वापस कर दी गई हैं। रिकॉर्डों में तमाम तरह की खामियां होने के बाद इन फाइलों को वापस किया गया है। जेडी कार्यालय से अध्यापक संवर्ग की फाइल लौटाने के बाद जांच कमेटी सवालों में घिर चुकी है। जेडी ने जिन फाइलों को कमियां गिनाते हुए लौटा दिया, उन्हें संकुल प्राचार्य एवं प्राचार्यों के एक पैनल द्वारा जांच के बाद भेजा गया था। ऐसे में सवाल यही है कि क्या पैनल में शामिल अधिकारियों ने आंख बंद कर गलतियों को पुलिंदा अप्रूव कर आदेश जारी करने के लिए भेज दिया, या फिर फाइलों की जांच के बाद दूसरी कॉपियां भेजी गईं जिससे वापस लौट रही हैं। सच्चाई क्या है यह जांच के बाद सामने आएगा, लेकिन फाइल वापसी के बाद अफसरों की सांसें जरूर फूलने लगी हैं। जेडी कार्यालय से अध्यापक संवर्ग की फाइलों को वापस किए जाने के बाद त्रुटि सुधार की दुकान खुल चुकी है। संवर्ग के कर्मचारियों को ही खामियां गिनाकर उन पर ही दबाव बनाया जाने लगा है। सर्विस बुक अपडेट के बाद प्राचार्यों ने सत्यापन किया, फिर डीईओ कार्यालय में जांच कमेटी ने ओके रिपोर्ट दी। इसके बाद भी त्रुटि निकलने पर संबंधित जन व्यक्तिगत जिम्मेदार कैसे हो सकते हैं। सतना के डीईओ बीएस देसलहरा का कहना है कि जेडी कार्यालय से कुछ फाइलें वापस हो रही हैं, निश्चित कमेटी की निगरानी के बाद ही फाइलें भेजी गईं, फिर भी कमियां मिली। ऐसे में गड़बड़ झाले की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। इसकी जांच कर समस्या का निराकरण करेंगे। अब बात करते हैं उन तेरह हजार अध्यापकों की जो तबादले का इंतजार कब से कर रहे हैं। उसी इंतजार में सीएम से मिले और अध्यापकों ने प्राविधिक सूची जारी करने के लिए सीएम को ज्ञापन भी सौंपा। प्राथमिक व माध्यमिक स्कूलों के तेरह हजार अध्यापकों को स्थानांतरण का इंतजार है। इनमें से पाँच हजार अध्यापक ऐसे हैं जो पारस्परिक स्थानांतरण चाहते हैं। लोक शिक्षण संचालनालय के अधिकारियों ने लगभग डेढ़ साल से इन अध्यापकों की प्राविधिक सूची अटका रखी है। पीड़ित अध्यापकों ने गुरुवार को मुख्यमंत्री कमलनाथ से मुलाकात कर प्राविधिक सूची अविलंब जारी करने की मांग की है। अध्यापकों की बात सुन सीएम ने आश्वासन दिया कि वह शीघ्र ही इस संबंध में अधिकारियों से चर्चा कर सूची जारी करवाएंगे। अध्यापकों ने सीएम से बताया कि जुलाई 2017 से जारी ऑनलाइन ट्रांसफर नीति के तहत हाई स्कूल व हायर सेकेंडरी स्कूलों में कार्यरत अध्यापकों को इसका लाभ मिल चुका है, किंतु प्राथमिक व माध्यमिक स्कूल वाले अध्यापक पात्रता पूर्ण करने के उपरांत भी इस लाभ से वंचित हैं। अध्यापकों ने बताया कि उनका मामला डेढ़ वर्ष से प्रक्रियाधीन है। फिर सीएम ने अध्यापकों से ज्ञापन लेकर अपने निज सचिव को निर्देशित किया कि शीघ्र इस मामले में कार्रवाई करें। अध्यापकों ने बताया कि अभी विधानसभा चुनाव के कारण देरी हुई और फिर लोकसभा की आचार संहिता के कारण यह अटक जाएगा। इस पर सीएम ने कहा कि जब एक ही प्रक्रिया से अगर कुछ लोगों का हो गया तो शेष लोगों का भी होगा। और अब बात करते हैं मृत अध्यापकों के जो आश्रित हैं उनको ना ही पेंशन मिल रही और ना ही अनुकंपा नियुक्ति। दोस्तों, इस मुहिम को हम उठाते रहे हैं और आगे भी उठाते रहेंगे। और इसी परिप्रेक्ष्य में अभी भोपाल में भी 11-12 फरवरी को आंदोलन किया गया था, लेकिन सरकार का कोई भी नुमाइंदा उनसे मिलने नहीं आया, किसी प्रकार से आश्वासन नहीं दिया। दोस्तों, आप लोग अध्यापक हैं तो और जो आपके साथी थे अध्यापक गुजर गए हैं, उनके जो परिवारजन आश्रित हैं उनके लिए अनुकंपा नियुक्ति के लिए कुछ करिए, मांग कीजिए ताकि उनको यह लाभ मिल सके। हम आपको बता दें कि जो अनुकंपा नियुक्ति के आश्रित हैं उनको अभी तक एनपीएस की पेंशन के मामले तक पेंडिंग है। जो एनपीएस उनकी कट चुकी है उनकी मतलब वेतन से, उनको तक अभी तक पेंशन नहीं मिली है और अनुकंपा नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं। तो दोस्तों, कृपया करके इसको अधिक से अधिक शेयर करें और अधिक से अधिक आपके जो जो मांगे हैं उसमें इसको शामिल करें। और हम आपको बता दें कि अंशदान पेंशन योजना के नाम पर अध्यापकों के वेतन से हर महीने 10% की कटौती की जा रही है, लेकिन जरूरत पड़ने पर अध्यापक व उनके परिजनों को अंशदान पेंशन नहीं मिल पा रही है। ताज़ा मामला जबलपुर जिले से है, वैसे मध्य प्रदेश के कई जिलों से ऐसे मामले हैं जहां पदस्थ अध्यापक का 16 महीने पहले मृत्यु हो गई थी, लेकिन आज तक उनके परिजनों की अंशदायी पेंशन राशि का भुगतान नहीं किया गया है। ये आरोप मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ के अध्यापक प्रकोष्ठ ने लगाए हैं। प्रकोष्ठ के प्रांतीय संयोजक का कहना है कि मृत अध्यापक परिजनों को पेंशन पासबुक कंप्लीट न होने, कटौती अधूरी होने का बहाना बनाकर टरकाया जा रहा है। प्रकोष्ठ के जो अध्यक्ष हैं और जो सदस्य हैं उन्होंने कलेक्टर से मृतक अध्यापक के परिजनों को अंशदान पेंशन का भुगतान कराने और लापरवाह विकासखंड शिक्षा अधिकारी, प्राचार्य व लिपिक के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। तो दोस्तों, आपको ये आज की सारी न्यूज़ कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और आगे आपको ऐसी शिक्षा जगत और कर्मचारी जगत की लेटेस्ट अपडेट न्यूज़ मिलती रहे, इसलिए आप news today से जुड़ें। सब्सक्राइब और बेल के आइकन पर क्लिक करके अपने विचार और सुझाव भी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।